तीसरा question है 2 root 7 upon 7 under root 7 तीसरा है 2 under root 7 upon 7 under root 7 तो इसको अगर हम आगे simplify करेंगे क्या बन जाएगा 2 upon 7 और root 7 upon root 7 क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा, cut जाएगा, आ जाएगा क्या 2 upon 7 2 upon 7 क्या है, परिमे संख्या है क्यों प्यवटे की उगरूम लेख सकते हैं इसको तो ये क्या है, परिमे संख्या है तो तीसरा question क्या है, ये परिमे संख्या है अब आज़े देखते हैं, फोर्थ question में क्या है फोर्थ question लिखा है 1 upon root 2 तो इसको हम करते हैं हर का परिमेकरण आए आगे पेज में देखते है इसमें हम करेंगे हर का परिमेकरण यह क्या चीज़ है हर का परिमेकरण अभी आगे पढ़ेंगे कि हर का परिमेकरण कैसे करते हैं इसमें कुछ नहीं करना बस हर से हर का परिमेकरन करने में हर को अंस और हर दोनों में गुड़ा कर दिना कैसे देखते हैं वन अपान रूट टू है हर इसका क्या है रूट टू है तो रूट टू से हर में भी और रूट टू से अंस में भी मल्टिपलाई कर देंगे क्या बन जाएगा उपर आ जाएगा root 2 अपान नीचे क्या जाएगा हर का परिमेकरान का main मकसद यही होता है कि हर में से under root को हटा गए तो अब यह under root हट जाएगा कैसे root 2 into root 2 हमने बताया है कि direct क्या आ जाता है root A क्यों root X into root X क्या आ जाता है खीक है तो ऐसे तो यह आ गया root 2 upon 2 अच्छा अब अगर root 2 की value हम अगर देखे तो क्या होता है root 2 की value होती है 1.414 1421 1356 ऐसे कहां तक अनन तक और अगर हम इस से divide करेंगे तो क्या हम इस 2 से पूरा पूरा हम divide कर सकते हैं क्यों क्यों हमें पूरा नंबर ही नहीं पता है यह अनन तक जा रहा है हम कहां तक divide करेंगे तो जब divide ही नहीं कर सकते तो यह कैसी संख्या हो जाएगी यह एक आपरिमे संख्या हो जाएगी कैसी संख्या यह एक आपरिमे संख्या हो ठीक है पाई क्या होता है एक अपरी में संख्या होती है जब पाई एक अपरी में संख्या होती है तो अपरी में संख्या में अगर किसी संख्या से गुड़ा या भाग करते हैं तो वो भी अपरी में ही होती है क्यों देखी हमने इसमें भाग किया रूट टू एक अपरी में संख्या क्योंकि भागी नहीं नहीं कर सकते तो फार्यम्यन संख्या भागी नहीं कर सकते इसलिए यह भी क्या होगी hanagys कोईशन नमबर टू ठीख है कोईशन नमबर टू क्या कह रहा है जोसे समय नमबर टू में निम लिखित को सरल कीजिए निम प्लस रूट 3 एक ब्रिकट में दूसरे ब्रिकट में 2 प्लस रूट 2 आपके पास बूक होगी आप लोग देख रहे होंगे question match करवा लिजी है सही है गलत है चलिए आप बढ़ते हैं आगी 3 प्लस root 3 और 2 प्लस root 2 तो आपका अच्छा 9 में है तो इसका multiply करना जानते होंगे तो सबसे पहले हम इस 3 का multiply इस 3 का multiply 2 और इस under root 2 में करते हैं और लिख लेते हैं कितना आएगा 3 तू जा 6 प्लस 3 और under root 2 का multiply करेंगे 3 root 2 हो जाएगा फिर यह वाला symbol प्लस लगा लेंगे अब इस root 3 का multiply इस 2 में और इस root 2 में करेंगे तो 3 का root 3 into 2 क्या हो जाएगा 2 root 3 और plus root 3 into root 2 root 3 into root 3 क्या हो जाएगा 3 into 2 ठीक है 3 to 6 डाइट कर सकते हैं 3 दू निच्छ है तो अब क्या जाएगा 6 plus 3 root 2 3 root 2 plus 2 root 3 2 root 3 plus 3 to root 6 ठीक है अच्छा तो अब ये 6 plus 3 root 2 plus 2 root 3 plus root 6 आ गया है तो अब ये बताएगे क्या ये इस से ज़्यादा सरल हो सकता है 6 कहीं किसी के साथ हैड नहीं होगा root 2 है ये भी किसी के साथ हैड नहीं होगा root 3 है ये भी किसी के साथ हैड नहीं होगा रूट से यानि ये अब इस स्यादा सरल नहीं हो सकता तो यही आपका क्या हो जाएगा आंसर बस आप इतने पर छोड़ दीजी ये इसका simplify रूप है ये आपका आंसर है ठीक है आए देखते हैं दूसरा कोशन हम सारे कोशन बताएंगे एक भी नहीं छोड़ेंगे जिससे आप कोई प्रसान है आप घर पर revise करिए फिर से लगाईए कहां नहीं आता है वीडियो को पॉज करके पहले आप कोशिस करिए लगाईए फिर आंसर देखिए ठीक है तो देखते हैं दूसरा कोशन क्या है तो सेम काम होई करेंगे अब बार बार हम आपको बताएंगे नहीं क्योंकि आप सीख चुके हैं उपर तो हम यहाँ पे जल्दी से direct करते हैं अब फिर इससे यह प्लस यह माइनस तो यह माइनस हो जाएगा प्लस माइनस का मल्टिप्लाइ माइनस होता आपको पता होगा माइनस 3 रूट 3 अब फिर रूट 3 इंटू रूट 3 प्लस 3 रूट 3 और यह रूट 3 रूट 3 प्लस माइनस का मल्टिप्लाइ माइनस 3 तरी जा अ होगा यह 9 यह 3 इस से यह आके minus हो जाए 9 में से 3 गया 6 और minus 3 root 3 plus 3 root 3 cancel हो गया तो 6 minus 0 यानि equal to answer क्या है 6 6 is your answer ठीक आईए फट से आके बढ़ते है question number 3 question number 3 क्या है root 5 plus root 2 का whole square आप चाहिए तो इसमें आप चाहें तो इसमें a plus b whole square का formula भी लगा सकते हैं क्या होता है a square plus b square plus 2 a b अच्छा है तो simply multiply भी कर सकते हैं कैसे कैसे होगा root 5 और root 2 का multiply किस से करना है root 5 plus root 2 से ही तो करना है तो आप इसको सीखी चुके हैं कैसे करते है root 5 root 5 5 हो जाएगा plus root 5 root 2 5 दूना root 10 हो गया 5 10 5 to the root 10 ये भी हो गया और plus root 2 into root 2 क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा तो क्या आगया 5 to 7 plus root 10 plus root 10 2 root 10 तो आपका answer क्या आगया आउसर क्या आया 7 plus 2 root 10 ये है अपका answer हो गया ये है आपका answer हो गया 7 plus 2 root 10 ये है आपका answer हो गया ठीक है तो इसी तरीके से इसको करना है बहुत ही आसान question है बहुत ही easy है सारे easy है fourth question आप try करिए पहले आप try करिए फिर हम बताएंगे ठीक है वीडियो को pause करके पहले आप अपनी copy में करिए फिर answer देखिए ठीक है root 5 minus 2 root 5 plus 2 है root 5 minus 2 है और root 5 plus 2 है तो इसको भी हम फार्मूले से कर सकते हैं इसको कहिए तो हम फार्मूले से भी बता दिए ये बाला भी फार्मूले से बता दिएंगे देखिए a square है एक जगा पर root 5 है तो root 5 का square क्या हो जाएगा 5 plus b square b square के जगा पर क्या है b के जगा पर 2 है root 2 है तो root 2 का square क्या हो जाएगा 2 plus 2 into a और b a और b का multiply 5 to the 10 root 10 आजाएगा तो 5 2 7 plus root 10 answer आ गया चाहे आप इससे करिए चाहे फार्मूले से करिए ये भी एक फार्मूले से हो सकता है कैसे हो सकता है एक फार्मूला होता है a minus b into a plus b equal to होता a square minus b square ये क्या है फार्मूला है ठीक है हम पहले basic concept से करेंगे method से multiply method से फिर फार्मुले से दिखेंगे तो root 5, root 5 का multiply क्या होगा 5 फिर root 5 और 2 का multiply 2 root 5 फिर इस plus और minus का multiply minus में आएगा 2 root 5 minus 2 root 5 और 2 to the 4 plus है, minus है, plus minus का multiply minus होगा, और 2 to the 4 दू दू ना, 4 ठीक है, ये 5 है, ये 4 है ये minus है, ये plus है 5 में से 4 जाएगा, 1 आजाएगा plus 2 root 5 minus 2 root 5, cancel हो जाएगा बस, answer क्या है 1 plus 0, यानि कि 1 is your right answer 1 आपका answer हो गया, फार्मुले से भी आप कर सकते हैं, फार्मुले से आप try करिए, homework है A को आप मानेंगे root 5 B को मानेंगे minus 2 तो ये आपका question number 2 complete होता है सारे question हमने करवा दिये, एक भी question छोड़े नहीं है आप लोग घर पे भी homework इसको revise करिए, 2-3 बार exercise को लगाए, तब जाकर कि ये दिमाग में as it is बैठ जागा, कोई question नहीं समझे है आप comment करिए, हम आपको live demo देंगे, live सिखाएंगे कैसे करते हैं, अगर नहीं आता है तो चलते हैं, बढ़ते हैं, आगे question देखते हैं क्या है, चले देखते हैं ये है question number 3, आपको याद हुआ कि πाई एक बृत की परिद है, पाई एक बृत की परिद सी और ब्यास डी के अनुपाद से परभाजित किया जाता है, यानि पाई बरावर सी अपांडी होता है, ठीक है तो पाई क्या होता है, सी अपांडी होता है, या इस तत्तिका अंतर बृत करता प्रतीत होता है कि पाई अपरिमे है, अब देखिए ये कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि जिसे पाई एक परिमे संख्या हो लेकिन वास्तों में क्या होता है अपरिमे होता है तो कह रहे हैं कि सी अपांडी लिखा हुआ है ये एक परिमे परतीत होता है तो आप कैसे इसका निराकरन करेंगी कि ये परिमे नहीं एक अपरिमे संख्या है ठीक है तो आईए देखते हैं अगर पाई का मान क्या होता है बाइस बटे साथ होता है आपको पता है अगर किसी की परीध बाइस है तो उसकी उसका ब्यास क्या होगा साथ होगा अगर परीध चवालीस है तो ब्यास कितना होगा दुगना होगा चवदा होगा तो इस तरह से कह रहे हैं कि ये पाई एक परीविया है लेकिन अगर हम देखें पाई का मान बाइस बटे साथ तो ये कित्ता आता है तो अगर पाई का मान बाइस बटे साथ के रूप में बात करें तो ये बाइस बटे साथ तो परीविया है लेकिन अगर पाई की बात करें तो ये एक अपरीविया संख्या ही है क्यों क्योंकि इसका जो मान आता है प्रसार आता है वो क्या आता है इन फाइनेट तक जाता है ना तो कभी repeat होता है ना कभी खतम होता है तो जो कभी ना खतम होता है और ना repeat होता है वो क्या होता है आसांत अनावर्ती होता है इसलिए ये क्या होगा एक अपरिमे होगा यानि पाई भी क्या होगा एक अपरिमे होगा तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि πाई एक अपरिमे संख्या है इसमें कोई भी बिरोधा भास नहीं है ठीक है तो आईए देखते हैं question number 4 question number 4 में under root 9.3 को संख्या रेखा पर दिखाना है हम इसको last में देखेंगे पहले हम देखते है question number 5 जो की हम solve करते चलते हैं अभी इसके लिए हमें scale और प्रकार की जरुद पढ़ेगी तो हम उसको लाएंगे भी फिर आपको बताएं तब तक हम question number 5 देख लेते हैं निमलिखित के हरों का परमी करन अब देखिए आगया हर का परमी करन करना है आपर हमने आपको बताया था भी आगे मिलेगा तो देखिए पहला question है one upon root seven निमलिखित के हरों का परमी किसका हर का परमी करन करना है हर का हरों का परमे करन तो हर इसका क्या है रूट सेबन तो हमने आपको बताया कि अगर हर का परमे करने के लिए कहता है तो वन अपान रूट सेबन हर क्या है रूट सेबन तो रूट सेबन से हर और अंस दोनों में क्या करते हैं multiply करते हैं ठीक है तो क्या आ जाएगा root 7 बन जा root 7 upon root 7 को root 7 से multiply करेंगे 7 आ जाएगा बस यह हमारा answer हो गया यह हर का परमेकरन हो गया यह इसके आगे यह solve नहीं होगा तो यह हमारा root 7 upon 7 क्या हो गया answer हम इसमें का आपको सारी question बताएंगे बस आपको देखते जाना है और अगर सीख जाएं तो वीडियो को pause करके आपको खुद से भी answer निकालने के लिए try करना है अगर नहीं आएगा तो हम तो हम तो ही है बताएंगे तो चलिए देखते हैं इसमें भी हर का परमी करना हर इसमें क्या है यह है तो हर का परमी करना जब इस तरह से हो दोड़ जीटों भी इसमें कोई सिंबल हो तब हर का परमी करना हम कैसे करेंगे वन अपान रूड सेबन माइनस रूड सिक्स ऐसे लिख लेंगे और जब हम गुड़ा करेंगे हर से गुड़ा करेंगे तो उसका चिन्ध बदल करके गुड़ा करेंगे इसमें बीच में जो सिंबल लगा है माइनस का हम इसका सिंबल बदल करके गुड़ा करेंगे कैसे? root 7 plus under root 6 से multiply करेंगे बस ये symbol क्या करना है आपको बदल देना है अगर minus है तो plus कर देना है अगर यहाँ plus होता तो minus से गुड़ा करते है बस इतना सा आपको ध्यान में देना है फटा फटा आपका answer आता जाएगा root 7 plus root 6 यहाँ minus था तो हमें plus से गुड़ा करना है plus होता तो minus से गुड़ा करते है simple आईए देखते हैं उपर 1 है 1 का गुड़ा root 7 plus root 6 ही रहेगा नीचे क्या आजाएगा अब देखिए हमने आपको बताया था अगर सूत्र से करेंगे तो easy हो जाए कैसे a square minus b square बढ़ा होता है a plus b और a minus b आपको फटा-फट करना है बाइद सर्वसमिका से इस सर्वसमिका के से या फिर आप डायरेक्ट भी गुड़ा कर सकते हैं तो a plus b और a minus b लिखा है था हम उसको a square minus b square लिख सकते हैं तो a square क्या होगा under root 7 का square minus b square क्या होगा under root 6 का square ठीक है under root 6 का square तो 7 का square क्या मतलब है root 7 into root 7 square का मतलब यही तो है root 7 का square तो जब square हो जाएगा तो root 7 root 7 क्या आजाएगा 7 आजाता है तो यहाँ पर हम डायरेक्ट क्या लिख देंगे अब देखिए उपर root 7 plus root 6 अपान नीचे क्या जाएगा root 7 को हम क्या लिख सकते है root 7 को 7 और root 6 को 6 क्यूं क्यूंकि इसका square हो रहा है ठीक है जब हमने बताया था कि जब किसी number का root x root x होता है तो x हो जाता है या फिर यूं कहें कि अगर root x का square कर देते हैं क्या हो जाता है x हो जाता है ठीक है square का मतलब इसी का दो बार गुड़ा बस simple तो यहां पर भी वही काम हुआ है root 7 plus root 6 6 minus 7 7 minus 6 तो यहां क्या जाएगा 1 तो answer क्या जाएगा अपना root 7 plus root 6 answer नीचे 1 का कोई मतलब नहीं यही हो गया क्या answer हो गया ठीक है तो इसको इस तरीके से solve कर लेंगे फिर से एक बार देख लेते हैं 1 अपन root 7 minus root 6 into multiply किसे करेंगे minus है plus से multiply कर देंगे root 7 plus root 6 plus का symbol लेकर multiply कर देंगे 1 का multiply इसमें करेंगे root 7 plus root 6 plus आ जाएगा और root 7 minus root 6 root 7 plus root 6 a plus b और a minus b फार्मला लगाएगे तो क्या हो जाएगा a square minus b square a square minus b square a यहाँ पर क्या है root 7 root 7 का square minus b क्या है root 6 root 6 का square जब इसका square हुआ 7 आ गया इसका square हुआ 6 आ गया बस 7 minus 6 1 आ जाएगा निचे 1 का कोई मतलब है नहीं और root 7 plus root 6 तो यह आपका answer हो गया आप इसको कर लीजिए सिखिए नई नई चीज़े सिखिए कैसे solve करते हैं आईए देखते हैं अगला question ठीक है यह question number second है question number third देखते हैं क्या कह रहा है same इसी तरह है आप लोग try करिए नहीं आएगा तो हम तो बताएंगे पहले वीडियो पहुच करिए पहले आप try करिए फिर हम बताते हैं चलिए उम्मीद करते हैं आपने try किया हुग question number third और answer आया होगा आईए answer को match कराते हैं देखते हैं किसका सही किसका गलात अपने इमानदारी से आप लोग अपना मिलाईए देखे 1 upon root 5 plus root 2 हमें multiply करना है किस से हर का परमी करन करना है तो plus है इस बार symbol तो हम minus से multiply करेंगे under root 5 minus under root 2 हम minus और plus बदल के इसलिए multiply करते हैं जिससे नीचे क्या बन जाए a plus b और a minus b बन जाए ठीक है और बनने के बाद क्या होगा नीचे से under root खतम हो जाएगा परमी करन का main मकसद हमें आपको क्या बताया कि परमी करन का main मकसद यह होता कि root हर से root हट जाए ठीक है तो यहाँ पर भी क्या करेंगे root 5 minus root 2 से multiply कर देंगे root 5 root से बन का 1 में multiply करेंगे बहीर आजएगा root 5 minus root 2 ठीक है नीचे क्या आजएगा by the formula किस से a square minus b square a plus b और a minus b से इसी formula से आपका क्या आजएगा इसका answer तो a square क्या हो जाएगा root 5 का square minus b square root 2 का square उपर क्या जाएगा root 5 minus root 2 नीचे क्या जाएगा 5 minus 2 इसका square करेंगे 5 इसका square करेंगे 2 फिर आगी क्या जाएगा 5 में से 2 जाएगा 3 यानि root 5 minus root 3 root 2 अपान 3 यही आपका क्या हो गया answer हो गया देखिए हर में से root हट गया है और यह सरल भी हो गया ठीक है और यह हर का परमे करन भी हो गया तो हर का परमे करन हो गया यह आपका answer हो गया root 5 minus root 3 अपान 3 ठीक है तो आएगे आगे बढ़ते हैं देखते हैं question number 4 वीडियो को पहुच करें और अपने आप से try करें देखते हैं आता है कि नहीं आता है फिर आप answer match पर हो गया और देखी किसका सही किसका गलब ठीक है तो चली शुरू करते हैं और start करते हैं इसका परमे करन तो 1 अपन root 7 minus 2 परमे करन करने के लिए symbol चिन को बदल करके answer हो और दोनों में multiply करेंगे किस से उपर क्या गया root 7 plus 2 नीचे क्या गया root 7 के स्क्वाइर करेंगे root 7 के स्क्वाइर minus a के स्क्वाइर हो गया minus b का b क्या है 2 है 2 का स्क्वाइर आगे क्या जाएगा root 7 plus 2 upon root 7 के स्क्वाइर करेंगे 7 हो जाएगा 2 दुना 4 2 का square करेंगे, 4 हो गया तो आंसर क्या है आपका 2 प्लस root 7 प्लस 2 अपान 7-4 क्या आएगा 7 में 4 गया, 3 ये आपका आंसर हो गया root 7 प्लस 2 अपान 3 ये आपका आंसर हो गया ठीक है, तो ये आपकी exercise 1.5 complete होती है आईए आप देख लेते हैं कोजिचन नमबर चौथा जो अंडरूट 9.3 को नमबर लाइन पर दिखाना है ठीक है आएए देखते है तो दिखी ये है नाइन पॉइंट रूट 3 को संख्यार एक अपर निरूपित करना कैसे करेंगे आएए देखते हैं ये कोजिचन है नाइन्थ क्लास NCRT का एकसरसाइज 1.5 का 4th कोजिचन ठीक है तो इसको देखते हैं रूट 9.3 को नमबर लाइन पर कैसे लिखते हैं तो सबसे पहला काम क्या करेंगे कि 9.3 सेंटिमीटर की एक लाइन खीचेंगे यहां से यहां तक 9.3 यहां आ रहा है 9.3 ठीक है तो 9.3 सेंटिमीटर की एक लाइन खीचेंगे इसको नाम देंगे A, B दूसरा काम क्या करेंगे इस A, B को एक सेंटीमेटर और आगे बढ़ा लेंगे एक सेंटीमेटर और आगे बढ़ा लेंगे आपको पैंसिल से करना है जिससे कोई गलती हो तो आप मिटा सको यह एक सेंटीमेटर और आगे बढ़ गई ठीक है यहां पर point B है और यह मानने लेते है point C ठीक है अब तीसरा काम क्या करेंगे इस line A और C को bisect करेंगे इसको आधा-धा करेंगे मानने जे आधा-धा ना आपके कर दें लेकिन नहीं प्रकार के सहाथा से बिल्कुल exact midpoint पालेंगे तो क्या करेंगे इसके आधे से अधिक प्रकार को खोल करके एक ARK चाप उपर लगाएंगे एक नीचे लगाएंगे इस तरह से एक यहां पर रखके इधर लगाएंगे और फिर इधर लगाएंगे देख कुछ इस तरह से ठीक है यहाँ पर रखके यहाँ लगाएंगे फिर यहाँ लगाएंगे इधर रखके फिर यहाँ लगाएंगे और फिर यह ऐसे ठीक है तो अब इसको जहाँ पर यह दोनों काटे हैं उसको क्या करेंगे मिला देंगे ये देखिए बिलकुल ध्यान से बीचो बीच से जाएगा मिला दिये ठीक है मिलाने के बाद अब तीसरा काम क्या करेंगे कि इस ये पॉइंट मौन लेते हैं क्या है डी है ठीक है अब इस A, D A और D की तरिज्जा लेकर की A और D की तरिज्जा लेकर की एक खींचेंगे अर्धबृत ठीक है यहां से अर्धबृत देखिए एक डम C पर आएगा ठीक है C पर आएगा एक डम तो ये बन गया अर्धबृत अब चौथा काम क्या करेंगे चाहे इस D के मदद से प्रोटेक्टर की मदद से या फिर या फिर इसकी मदद से माली जी यह आपके पास नहीं है तो इससे भी आप बना सकते हैं पॉइंट B पर 90 डिगरी का एंगल बनाना है तो हमारे पास ये प्रोटेक्टर है इससे आसानी से बन जाएगा तो हम इस B पॉइंट पर 90 डिगरी का एंगल बना लेते हैं 90 डिगरी का ये देखिए 90 ये है यहाँ पर पॉइंट ये 90 डिगरी का अब B से इस पॉइंट को मिला देते हैं ये पॉइंट मानते हैं क्या है ठीक है अब पांचवां काम क्या करेंगे इस लाइन को थोड़ा सा आगे बढ़ा लेंगे बस आपका 9 रूट पॉइंट 3 आने वाला है इस C को आगे बढ़ा लेंगे जहां तक जाएगी आगे बढ़ा लेंगे फिर क्या करेंगे अब इस B से इस P परसे एक खीच देंगे इस तरह से डैस डैस करके ये माल लेते हैं ये M है तो पॉइंट ये B से ले करके M तक यही आपका 9 रूट 9.3 है ये है नमबर लाइन पर आपका रूट 9.3 को दिखाना तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और कमेंट करके बताईए कहां नहीं समझ मैं नहीं आएगा तो हम फिर साब बोता हैंगे तो ये B से M तक ये आपका नमबर लाइन पर रूट 9.3 आ गया ठीक है तो आएए बढ़ते हैं आगे ये आपका कम्पलीट होता है